चलिए जैसा कि आपको पता है, हमने पिछली भी क्लास में आपको कहा था कि आपको हम एक क्वेश्चन देंगे, उसका आपको जवाब देना है। चलिए स्क्रीन पे, पूरा स्क्रीन पे आपको दिख रहा है क्वेश्चन, आप लोग इसका जवाब दे दो एबीसी में, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। देखो मैं दिख रहा हूँ छोटा सा, है ना, दिख रहा हूँ ना बगल में। चलो मुझे इसका जवाब दो फटाफट सभी बच्चे, इसका आंसर कितना आएगा जल्दी करिए। ए बी सी में से कौन सा होगा, कोई बता दे, एनीवन ऑप्शन। चलो बताओ, आज हम क्या पढ़ेंगे पता है आपको? आज हम पढ़ेंगे पता है क्या, घनमूल। घनमूल इसके पहले हमने पढ़ा था, आप लोगों ने देखा था, लेकिन आज हम कुछ और ही बेहतरीन तरीके से पढ़ने वाले हैं और ही मस्त क्लास होने वाली है एकदम शुरू से। ऑप्शन चलो बताओ, ठीक है। तो सभी बच्चे आगे उम्मीद करते हैं, अगर आ गए तो फिर हम शुरू करें, अगर सभी बच्चे आ गए तो फिर हम शुरू करें, क्लास पे चलें। जी बिल्कुल ठीक है। जो भी छात्र वेट कर रहे थे उनके नाम है अर्चना राय, पूनम कुमारी, रवि, रामफल सरोज और छोटू, रविता, भारती लहरी, शिवम यादव, एके और चंदन, हर्षिता पांडे और इनका नाम है भाई मुनावर अली, बहुत ही अजीब टाइप का नाम है, और संतोष, उषा और हर्षित पांडे, अंशिका लोधी, अमित विश्वकर्मा और शोभा कुमारी जी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। मैंने एक सवाल स्क्रीन पे दिखाया है, आप लोगों ने समझा इसमें क्या ऑप्शन आएगा आंसर। ये तो आपको बताने के लिए मैंने थोड़ा सा एक डेमो दिया था छोटा सा स्क्रीन पे, आप इसे बताओ या ना बताओ। चलो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है, आगे चलें। चलो ये क्वेश्चन वगैरह हटाओ और आ जाओ फटाफट स्क्रीन पे। चलो देखो क्या होने वाला है, समझो पूरी कहानी। जितने भी साथी नए नए जुड़े हैं चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, ये उनकी जिम्मेदारी है, उनकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, फटाफट कर लें। और जो एक बार सब्सक्राइब किए वो दोबारा फिर नहीं करेंगे, ये भी उनकी जिम्मेदारी है, एक ही बार होता है। और क्लास को लाइक नहीं किए बच्चा तो लाइक कर दो बबुआ, ठीक है, सेशन को लाइक करना नहीं भूलना। चलो आगे बढ़ते हैं, पता नहीं कौन सी इसकी नौटंकी हो रही। कल हमने छोटे छोटे बहुत सारे कॉन्सेप्ट किए थे, तो आज इसमें कुछ आगे बढ़ेंगे, चूंकि आज है आपका लाइव थर्टीन, तेरह नंबर क्लास है। तो कल हमने कुछ ऐसे आसान आसान क्वेश्चन किए थे, है ना, जैसे सात सौ उनतीस है और ये अगर इसमें तीन सुनना है तो इसका घनमूल क्या होगा, आप सभी बच्चे जल्दी से बताओ मुझे फटाफट। Sandeep Singh ji good evening, Shiv Prakash ji good evening बच्चा, गुड इवनिंग। चलो बताओ। देखिए अब हम कमेंट नहीं पढ़ेंगे क्योंकि अब हमें क्लास पे आगे बढ़ना है। कल मैंने ये सवाल आपको बताया था इस तरह वाले, बहुत ही आसान वे में आप लोगों ने किया था, हम्म किया था ना। चलें तो अब देखो इधर साइड में समझो, भाई देखो किसी किसी का आंसर आ रहा है, रबिता कुमारी कमेंट कर रही इनका आगे। चलिए ठीक है, अच्छी बात है। तो हमने कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के लिए इसमें बनाए भी थे, कल मैंने दिखाया भी था शायद, तो चलो क्यों ना उनको हम कर लें फिर फटाफट। हाँ चलो फिर लगे हाथ उन्हीं को लेकर के चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। कल हमने इनको हल नहीं करवाया था, कल हमने इनको सिर्फ और सिर्फ ट्रिक से बताया था। क्यों भैया, यही करवाया था ना, कल हमने सिर्फ और सिर्फ ट्रिक करवाया था, आज हम हल करवाएंगे। देखो समझते चलो, इसका एक शॉर्टकट तरीका ये है कि आप इसे दो पार्ट में तोड़ दो, सात सौ उनतीस और गुणा एक हजार। हमें पता है कि सात सौ उनतीस नौ का क्या है, घन है ना, नौ नौ इक्यासी नौ सात सौ उनतीस, ये घनमूल निकालना था। तो इसका नौ हो गया, एक हजार का घन दस होगा, तो फाइनल में उत्तर तो हो गया नब्बे। लेकिन ये कोई तरीका नहीं हुआ इसको हल करने का अगर बात करें बेसिक की, क्योंकि हम लोग पढ़ रहे हैं बेसिक जीरो से, जिनको नहीं आती ये गणित भैया उन्हीं के लिए है स्पेशली। तो चलो फिर अगर स्पेशल क्लास है तो फिर स्पेशल बातें भी होती हैं, समझो इधर देखो आगे। तो अब हम बात करते हैं एकदम बेसिक, इसका आंसर नब्बे तो आएगा ये ठीक है, लेकिन इसको बेसिक ढंग से कैसे हल करेंगे, क्योंकि ये जो रात नौ बजे से क्लास होती है वो बेसिक ही होती है। सभी छात्रों से निवेदन है कि अपनी व्हाट्सएप स्टेटस में क्लास के लिंक को लगा दीजिए और हाँ अपने मित्रों में शेयर कर दीजिए। भैया देखो बच्चे अगर हंड्रेड के ऊपर जाते हैं तो मजा आएगी, नहीं तो ऐसे मन नहीं लगता, फिर क्लास ज़्यादा नहीं चलेगी, फिर आप कहोगे क्यों आप बंद कर देते हो बार बार। फिर एक नई बैच शुरू होगी बस। अगर आप चाहते हो कि नई बैच ना शुरू हो और इसी में आगे चलता रहे और पूरा हो जाए तो आप क्लास को शेयर करिए, आपसे निवेदन है शेयर करिए। चलिए ये सात सौ उनतीस है, तीन जीरो, इनके हम फैक्टर करेंगे छोटे छोटे पार्ट में, ठीक है, छोटे छोटे पार्ट में इनको क्या करेंगे, तोड़ेंगे। तो दो से काटो, दो चौका आठ ज़्यादा हो जाएगा, दो तिहाई छः, और ये दो छंग बारह, और ये दो चौक आठ, और दो पंचे दस। बोलो ये सही है कि नहीं? ऊपर देखो क्या था, सात लाख उनतीस हजार ना, इसका आधा तीन लाख चौसठ हजार पाँच सौ, क्या ये सही है? भाई एक बार देख लो ट्राई करके ना, इसमें जाता क्या है। देखो दो तिहाई छः, ये बारह हो गया, दो छंग बारह, दो चौक आठ, और ये दो पंचे दस, जीरो, ठीक है।
अब इनको दो से फिर से काटोगे, दो एक कम दो। देखो काटने का मतलब समझो, हमने यहाँ पर दो लिखा तो यहाँ पर छत्तीस और चार पाँच और जीरो जीरो कैसे आया पता है? क्योंकि हमने ये किया था, क्या ये ये देखो सात सौ उनतीस, यहाँ पे तीन जीरो दो, इसका यही मतलब था। ये दो तिहाई छः, घटाने पर एक आया ना, ऊपर से दो उतार लो, दो छंग बारह, ये घटाने पे जीरो आ गया, ऊपर से नौ उतार लो तो ये दो चौका आठ, घटाने पर एक आया, ऊपर से जीरो उतार लो, दो पंचे दस, नीचे नहीं दिख रहा, देखो दस हो गया ना, लास्ट में दो जीरो बचा था, इस वजह से जीरो जीरो जाएगा, और फाइनल में छत्तीस पैंतालीस जीरो जीरो ये आया था। बात समझ में आई ना? तो जिनको नहीं समझ में आया था कि भैया ये दो यहाँ लिखा था तो यहाँ ये कैसे आया था, वो यहाँ से समझ लें कि इसका मतलब भाग करना होता है। क्या होता है बच्चा? भाग करना होता है। प्रतिभा केसरवानी, ये आप आंसर बता रही हैं या क्वेश्चन? अच्छा आंसर है, चलिए ठीक है, हाँ ठीक है ठीक है, वेरी गुड। लेकिन आप लोग एक काम करो भाई, क्लास को लाइक करो यार, मतलब मैं बीच बीच में पढ़ाना छोड़ करके लाइक और शेयर करने को कहूँ ये बिल्कुल अच्छा नहीं है, टाइम वेस्ट होता है। आप अपनी जिम्मेदारियों को समझें, जो नहीं समझ रहे हैं उनके लिए है, जो समझ रहे हैं वो तो बहुत अच्छे हैं, सुंदर हैं, ठीक ठाक हैं। चलो देखो, तो दो एक कम दो, ये दो अठे सोलह, और ये दो दूना चार, और ये दो दूना चार, दो पंचे दस, जीरो। इतना ठीक है ना? एक लाख बयासी हजार दो सौ पचास आया। इसमें किसी को कोई समस्या है? नहीं ना? देखो फिर दो से काटेंगे, दो नौ अठारह, और दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो दूना चार, दो पंचे दस। अब एक बात बताओ, क्या अब भी ये दो से कटेगा? हाँ, क्या अब भी ये दो से कटेगा? सभी बच्चे कोशिश करके बताओ एक बार, क्या अब भी ये दो से कटेगा कि नहीं कटेगा? हाँ जल्दी बताओ फटाफट, मुझे लगता है टेलीग्राम पे शेयर नहीं हुआ है का? नहीं शेयर हुआ है। रात नौ बजे से basic_math की लाइव चल रही है, आ जाओ सभी फटाफट। देखो शेयर नहीं हुआ था, अभी अभी मैंने शेयर किया, ये हो जाता है कभी कभी बाई मिस्टेक, तो ठीक है, समझ गए ना आप लोग हमारी बातों को समझ गए ना? चलो आगे बढ़ें, थोड़ा सा रुक जाओ भैया, बस दस सेकेंड रुक जाओ। चलो बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। सभी साथी क्लास को भैया लाइक जरूर करो। अमन यादव जी ठीक है। अब चलो, अब नहीं कटेगा ना ये दो से? नहीं, क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि लास्ट में पाँच है और ये एक विषम संख्या है, विषम संख्या कभी भी दो से नहीं कटती है, हम्म नहीं कटती कोई भी विषम संख्या। तो तीन से कटेगा, तीन त्रिक का नौ, ये भी तीन त्रिक का नौ, ये तीन सते इक्कीस, तीन से कट जाएगा।
तीन से कटने का मतलब यहाँ देख लो, जिनको नहीं समझ में आ रहा ऐसे भाग दे लो। Ninety one one two five, इसका मतलब यही हुआ, तीन तरीका का नौ घटाया तो शून्य आया। ऊपर से क्या करेंगे भाई साहब, वन उतारेंगे। अब वन में भाग तो जाएगा नहीं, शून्य बार जाएगा, तो चाहे तो शून्य बार यहाँ ले जाओ, ठीक है चलो शून्य बार ले जाओ तो शून्य आएगा, सबट्रैक्ट करो वन आया। दूसरा वाला वन ऊपर से उतार लो तो तीन तरीका नौ, देखो यही मिस्टेक कर देते अगर कोई करता वैसे तो। ऊपर से एक दो उतार लो, तीन सते इक्कीस, नीचे दिख रहा है घटाने पर एक आया, ऊपर से पांच उतार लिया पंद्रह हो गया, तीन पचे पंद्रह, यानी तीस हजार तीन सौ पचहत्तर आया। कितना आया? तीस हजार तीन सौ पचहत्तर। जो स्टूडेंट इस समय अभी फ़ोन कॉल कर रहे हैं उनसे निवेदन है कि व्हाट्सएप पे मैसेज करें और फ़ोन कॉल हमें दिन में करें, सुबह दस से दोपहर दो बजे के बीच में कॉल कर लें एक निश्चित समय पे। बाकी व्हाट्सएप का मैसेज वो कभी भी करें रिप्लाई मिलेगा, ठीक है। व्हाट्सएप का मैसेज करिए, चाहे जब करोगे रिप्लाई मिलेगा चौबीस घंटे, लेकिन थोड़ा देर हो सकती है क्योंकि कभी कभी अधिकांश हम रिप्लाई करते हैं आप लोगों को, तो बिजी रहते हैं तो थोड़ा टाइम लग जाता है। चलो इतना ठीक है, इसमें किसी को कोई परेशानी तो बता दो। इसको गुणनखंड बोलते हैं, क्या बोलते हैं बच्चा इसको? फैक्टर बोलते हैं। आदित्य श्रीवास्तव जी कुछ आ रहा समझ में, कुछ थोड़ा बहुत? छोटू जी ठीक है, चलो आगे देखो समझो। फिर से तीन से कटेगा ये, पक्का कटेगा। तीन एक कम तीन, जीरो, तीन एक कम तीन, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह। और मुझे लग रहा है ये फिर से अभी भी तीन से ही कटेगा। ऐसे काटते जाओ, इसको फैक्टर करते जाओ, जब तक ये कटे तब तक इसको काटते जाओ। देखो तीन त्रिक का नौ, फिर वही हाल होगा, ये तीन त्रिक का नौ घटे बच गया एक और ऊपर से एक उतार लिया, तीन त्रिक का नौ, तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह। इतना ठीक है। किसी को कंफ्यूजन है तो ये लो भाग दे लो, ये लो भाग दे लो बच्चा, ये लो तीन से भाग दे लो, तीन त्रिक का नौ घटा लो एक आया, ऊपर से एक, तो तीन त्रिक का नौ घटाने पर दो आया, ऊपर से दो उतारा, तीन सते इक्कीस घटाने पर एक आया, ऊपर से पाँच, तीन पचे पंद्रह। देखो हमारी कोशिश ये है कि जो कमजोर से कमजोर छात्र भी हैं उनको समझ में आए, बाकी जिनको समझ में आता है वो तो कहीं भी पढ़ सकते हैं, लेकिन वो बेचारे हमारे ही भरोसे हैं जिनको बहुत कम समझ में आता है। इस वजह से हम बहुत ही छोटी छोटी चीज़ें भी बताते हैं, कुछ भी इसमें छोड़ते नहीं हैं। संत रामपाल महाराज की जय, भाई ये नाम है जो मैं बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं सोचना कि मैं जय बोल रहा हूँ, नहीं। मनीष यादव भाई ठीक है, अच्छी बात है। कुछ तो इतने बड़े भक्त हैं कि वो अपना नाम बना लेते हैं इतना बड़ा सारा, मतलब वो महाराज के बराबर खुद ही बन गए। चलो देखो इधर।
श्रेयांश पटेल बच्चा देखो इधर पढ़ो पहले, दांत मत निकालो ज्यादा, हाँ? जान रहे हो कोरोना फैला है तो मुंह फैलाओ ऐसे, हाँ मुंह में घुस जाएगा तो। देखो इधर समझो, अब फिर से ये तीन से अभी कट सकता है, नीचे दिख रहा है ना, तो तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, तीन दूना छह, तीन पचे पंद्रह। अभी ये फिर से तीन से कटेगा क्या? मुझे लग रहा है तीन ही से कटेगा, ये ये तीन से ही कटेगा। अब समझो इधर साइड समझो, अब नीचे नहीं दिख रहा है, नीचे नहीं दिख रहा तो इसको हम यहाँ ले आते हैं ऊपर। तीन त्रिक का नौ और तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह, फिर से तीन से काटो, तीन एक कम तीन। देखो कहीं कुछ गड़बड़ ना होने पाए, आपको ये देखना है कि ये ग्यारह सौ पच्चीस था और ग्यारह सौ पच्चीस था, तीन से काटने पे तीन सौ पचहत्तर आया, क्या तीन सौ पचहत्तर को तीन से गुणा करने पे बनेगा ये कि नहीं? हाँ ट्राई करके देखो, तीन सौ पचहत्तर को तीन से गुणा करो। भाई एक से एक नालायक पड़े हैं, इनको क्या कहा जाए, ये लगातार फोन कर रहा है आधा घंटा से, पता नहीं कहाँ से पैदा हो गया ये। देखो इधर तीन एक कम तीन, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह। अब ये सिर्फ पाँच से कटेगा और ये देखो कंप्लीट हो गया। अब मुझे ये बताओ इसका आंसर कितना आएगा, जरा सोच के बताओ इसका आंसर कितना आएगा। हाँ कितना आएगा इसका आंसर? रात को लाइव होती है डेली नौ बजे से दस बजे के बीच में, एवरी डे रात नौ से दस और दस से ग्यारह डीएलएड वालों की होती है, बीटीसी वालों की, याद रखना सभी। अंकित जी पंद्रह सौ इक्कीस का बताएंगे, लेकिन थोड़ा सा वेट कर लो बच्चा। देखो अब ये सभी समझ गए। अब हमें क्या करना है, देखो हमारे पास जगह है नहीं यहाँ पर, नहीं तो एक लाइन हम और लिखते हैं यहाँ पर। वैसे ऊपर मुझे लग रहा दिख रहा है, चलो ठीक है लिख लो। तो ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः, तीन बार तो दो है और ये तीन ये और एक चार दो छः, छः बार छः बार तीन है और तीन बार पाँच है, इनकी जोड़ी बनेगी। ये लो शॉर्टकट में कर लो, एक जोड़ी ये बन गई, एक ये बन गई तीन की, और एक वन जो थ्री यहाँ वाला और दो ये, ये तीनों मिला करके एक जोड़ी बन गई है ना, और पांच की भी एक जोड़ी बन गई। तो फाइनल में जो आंसर आएगा भाई साहब, देखो यहाँ पर आ, मुझे इसको छोटा करके आपको दिखाना पड़ेगा क्योंकि जगह कम पड़ रही है ऐसे, तो आप थोड़ा सा रुक जाओ, मैं कैमरा थोड़ा सा जो जूम है ना उसको जूम आउट करता हूँ, थोड़ा छोटा करता हूँ। आप देखो जगह थोड़ा सा बढ़ जाए तब।
नीचे दिख रहा है ना, मैंने थोड़ा सा गलत जगह लिखा है। अब देखो इधर साइड में समझो, मैं थोड़ा बाहर तक कर देता हूँ, अब समझो, यहाँ दिख रहा है ना साइड में, अब जगह बढ़ गई। चलो आओ नीचे एक लाइन में लिख सकता हूँ। देखो अब क्या करेंगे, समझो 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 कैसे लिखेंगे अब फाइनल में। फाइनल में ऐसे करते हैं, जो नंबर दिया है उसको ऐसे लिखेंगे, ये ऐसे सात सौ उनतीस और ये तीन जीरो बराबर लगा करके इसको ऐसे बनाएंगे, लंबा सा बड़ा सा, इसके बीच में इन सबको ला के करेंगे, ये दो दो और तीन जो है वो छः बार है, ये तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, छः हो गया। याद रखना इन सबको एक लाइन में लिखेंगे, एक सीध में, इसी में जोड़ा बनाएंगे, ठीक है। पांच को देखो तो तीन बार है, कितनी बार है, तीन बार है। ये लो, पांच कितनी बार था, तीन बार था। अब सबके जोड़े बना लो, ये लो एक जोड़ा दो का बन गया, एक जोड़ा तीन का बन गया, तीन का एक जोड़ा और बन गया, पांच का एक जोड़ा बन गया। अब फाइनल में जब आंसर लिखेंगे, इसके नीचे हमारे पास जगह कम लग रही मुझे, आ, वैसे आ रहा है लिखने, थोड़ा जगह कम लग रही, इधर साइड में कर लो। चलो बस सब कुछ नहीं करना, केवल वर्गमूल लिख देना बस, आपको हो गया। समझ गए ना आप हमारी बातों को। अब फाइनल में आप लिखोगे जब लास्ट में, तो इसमें से एक दो निकल जाएगा और तीन और पाँच। ये कैसे आया पता है आपको? एक दो इस जोड़े से निकला, एक तीन इसमें से निकला, एक तीन इसमें से निकला, एक पाँच इसमें से निकला। तो इस तरह से ये सब यहाँ पे आ गए, दो तिहाई छः त्रिक अठारह पंचे नब्बे, और फाइनल में इसका आंसर आ गया नब्बे। सभी को समझ में आया? बोलो जल्दी से यस। सभी को समझ में आया ना? किसी को कोई समस्या है तो बता दो, किसी को कोई समस्या है तो बता दो भाई जल्दी जल्दी से। और सभी साथी पूरा क्लास देखेंगे, अगर समझना है कोई जाएगा नहीं छोड़ के बीच में, अगर बीच में चले गए तो कुछ समझ में नहीं आएगा। और क्लास को आप लोग लाइक नहीं कर रहे हो, ये मज़ा नहीं आ रही, जान लो बिल्कुल मज़ा नहीं आ रही है भाई, ऐसे काम नहीं चलेगा यार। आप लोगों की भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, उसे आप समझते चलो। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो मिटा दें, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, मैं मिटाता हूँ। स्क्रीनशॉट ले लो, मैं मिटा रहा हूँ। चलो ठीक है, देखो अब कुछ नए नंबर हम लोग पकड़ेंगे, कुछ नए नंबर पकड़ेंगे जिनको आसानी से हम लोग क्या करें, उनके फैक्टर वैक्टर कर सकें।
देखिए ये बिल्कुल बेसिक प्रक्रिया है जो मैं सिखा रहा हूँ, एकदम बेसिक, एकदम शुरू से, इसके पीछे कुछ नहीं होता है। अगर आपको भी मैथमेटिक्स नहीं आती है तो आपको बहुत ही ध्यान से इसे समझना चाहिए, बीच में क्लास छोड़ के नहीं जाना चाहिए, क्योंकि क्लास में मज़ा तो कम आती है लेकिन समझोगे तो बहुत बेहतरीन समझ में आता है। और अगर आप जुड़े पाँच मिनट में भाग गए तो ऐसे कुछ होने वाला नहीं है, याद रखना। अगर गणित सीखना है तो टाइम देना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा सीखना है तो। देखो समझो इधर साइड में, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला ले लो एक सौ अड़तीस चौबीस, क्या है बचवा ये क्वेश्चन यहाँ दिख रहा है एक सौ अड़तीस चौबीस, यहाँ तीन है मतलब इसका घनमूल निकालना है। क्या करना है? घनमूल। कोई बताएगा हमें इसका घनमूल कितना आएगा? एनीवन? कोई भी कोशिश करके देख लो एक बार कितना आएगा, जल्दी करो फटाफट और बता दो कितना आएगा इसका घनमूल। ट्राई करके देख लो बच्चे एक बार। चलो देखो बहुत ही आसान है, जो बच्चे याद किए हैं वर्ग वर्गमूल वाला, घन घनमूल वाला, उनको सबको पता है, सब अच्छे से मालूम है, और जो नहीं याद करें उनके लिए मुसीबत है। चलो चलो चलो, ओके गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छे बहुत अच्छे भाई। रोहित, छोटू, जो कमेंट करते हैं वो लगातार करते हैं, जो नहीं करते वो नहीं करते हैं। निशा जी बिल्कुल आपका भी कमेंट आ रहा है। प्रतिभा केसरवानी, अंकित, अंकित देखो बच्चा जो नंबर आप बता रहे हो वो तो सबका जाएगा, लेकिन किसी का दशमलव में आएगा और किसी का सीधा सीधा आएगा। तो पहले हम आसान संख्याओं का करेंगे जिससे कि हमारे सभी छात्र समझ सकें। अगर कोई बड़ी नंबर ले लेंगे तो वो कंफ्यूज हो जाएंगे, फिर वो समझ ना पाएंगे। यहाँ देखो एक सौ अड़तीस चौबीस, इसके क्या करने हैं हमें फैक्टर करने हैं। आ, वैसे अगर मैं इधर साइड इसको करूं तो ज़्यादा बेहतर होगा, इधर साइड है ना। चलो ऊपर से यहाँ तक दिख रहा है, ठीक है, ओके। देखो समझो एक सौ अड़तीस चौबीस, इसका आंसर बहुत से बच्चे बता रहे हैं all in one solution. Chandra Prakash, Hanuman Yadav ji ठीक है, बहुत अच्छे, चौबीस आएगा बच्चे बोल रहे हैं, ठीक है। ये ट्वेंटी फोर का क्या है? ये ट्वेंटी फोर का घन है जो नंबर लिखा है तेरह हजार आठ सौ चौबीस, ट्वेंटी फोर का क्या है? ये घन है। लाइव होता रात नौ बजे से, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करिए, आपको पता चलेगा, नोटिफिकेशन आएगा। चलो ये दो छंग बारह, ये दो नौ अठारह, दो एक कम दो, दो दूना चार।
तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस था, छः हज़ार नौ सौ बारह आया है। जिनको ना समझ में आया वो ध्यान दें। ये कैसे आया है उसके लिए हमें ये करना है, हमें ये करना है, इसको दो से भाग करना है। क्या करना है बच्चा? दो से भाग करना है बबुआ। तो कर लो दो से भाग, ये दो छंग बारह, घटाने पर एक आया, ऊपर से आठ उतार लिया और दो नौ अठारह, ये सब शून्य हो गया, खत्म हो गया। ऊपर से दो उतारा तो दो एक कम दो, और ये शून्य हो गया, खत्म हो गया। ऊपर से चार उतार लिया तो दो दूना चार। इस तरह से आपका सिक्स नाइन वन टू आया था और जो कि मैंने यहाँ पे लिखा है। नहीं समझ में आया तो समझ लो, इस तरह से ये फैक्टर होता है। ठीक है, बात समझ में आ रहा ना? देखो बच्चा, जिनको कोई भी इंक्वायरी करनी है, नीचे नंबर चल रहा है बाबू, उस पर संपर्क करिए। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पढ़िए, सिर्फ और सिर्फ पढ़िए, बाकी कुछ मत करिए। चलिए, कमेंट अगर हम पढ़ेंगे तो फिर हो नहीं पाएगा काम, नहीं पढ़ नहीं पाओगे। और एक बात फिर से बोल दूं, अगर मैथ वास्तव में पढ़ना चाहते हो तो क्लास को पूरा देखना, जुड़ना और पाँच मिनट में भाग जाना ऐसे कुछ नहीं होगा। अगर टाइम नहीं दोगे तो कुछ नहीं आएगा। समय दो, कहीं भी पढ़ो, अगर समय दोगे तो आएगा। देखो दो तिहाई छः, ये दो चौक आठ, ये बन गया ग्यारह, दो पंचे दस और दो छंग बारह। अब क्या होगा, और आगे बढ़ाओ, चलो आगे बढ़ो फटाफट। फिर दो से काटोगे, दो एक कम दो, और ये दो सत्ते चौदह, दो दूना चार, दो अठे सोलह। फिर आगे बढ़ो, दो पंचे दस, नहीं बहुत कम हो रहा है, दो नवा अठारह, दो अठे सोलह, घटाने पर एक आया, हो गया ये बारह, दो छंग बारह, दो चौक आठ। ऐसे इनको काटते चलो, काटते चलो, काटते चलो, लास्ट में चल के खत्म हो जाएगा ये। ठीक है, लास्ट में चल के एक आ जाएगा ये, दो चौक आठ, दो तिहाई छः, दो दूना चार। फिर से दो से काटो, दो दूना चार, दो एक कम दो, दो छंग बारह। फिर से दो से काटो, दो एक कम दो, जीरो, दो अठे सोलह। देखो कुछ लोगों को ये समझ में नहीं आया होगा, तो बच्चा जैसे दो सौ सोलह को भाग करते हैं बबुआ जब दो से ना, यहाँ पे थोड़ा एक चीज समझो, कुछ समझने वाली बात है उसे समझो यहाँ पर। तो दो एक कम दो ये हो तो जाता है, ऐसे घट जाता है, जीरो आ जाता है। लेकिन एक चीज ये होता है, अब ऊपर से हम वन उतारते हैं तो वन में भाग जाता नहीं है, हाँ नहीं तो यहाँ पे अगर अठारह लिख दोगे तो गलत हो जाएगा। तो वन में भाग हम जीरो बार ले जाते हैं, मतलब टू जीरो जीरो और ये वन फिर से आ जाता है। ऊपर से सिक्स उतार लेते हैं और दो अठे सोलह ये हो जाता है। इस तरह से इसका क्या आता है, एक सौ आठ आता है।
सभी को समझ में आ रहा ना? अगर मैथ सीखना है तो क्लास को पूरा देखना, जाना मत बीच में, मैं बार बार बता रहा हूँ। जिनको नहीं पढ़ना सिर्फ वैसे देखने के उद्देश्य से आए हैं क्या हो रहा है वो जाएं, लेकिन जो चाहते हैं कि नहीं मुझे सीखना है वो कम से कम 10 से 15 मिनट देखेंगे तो उनको एहसास होगा कि नहीं मुझे आ रहा है। अगर 2-4 मिनट देखे तो तुम्हें कुछ ना समझ में आएगा, इसमें 2-4-6 मिनट में कुछ ना आएगा। कभी पूरी क्लास देखो फिर जानोगे कि आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलो 2 से फिर से करो, 2 पंचे 10, 2 चौक 8, ऐसे इसको काटते जाओ फटाफट एकदम खत्म करते जाओ। ये 2 दूना 4 और 2 सते 14। अब देखो बच्चा लास्ट में आ गया 27। अब 27 का फैक्टर यहाँ पे कर लो, 3 नवा 27, ये 3 त्रिका 9, देखो लास्ट में 1 आ गया ना, बोलो आ गया कि नहीं आ गया ना? हम्म आ गया ना। परवेश यादव मैं समझ नहीं आ रहा है क्या करूं? तो परवेश जी क्लास देखो, रेगुलर देखो, नीचे नंबर दिया गया उस पर संपर्क करो, ठीक है, नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करो। अब देखो समझो, इसका हमें घनमूल निकालना है। हम क्या करेंगे, इन नंबर्स को जो हमारे ये फैक्टर आए हैं इनको यहाँ लाके लिखेंगे। जैसे देखो 3, ये 3 6, 3 9, 9 टाइम 2 आया है, 9 टाइम गिन लो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 बार आया है। यहाँ पे 9 बार लिखेंगे। देखो ये 3 बार हो गया, ये 6 बार हो गया, हाँ ये देखो 9 बार हो गया। उसके बाद 3 आया है, कितनी बार आया है? 3, 3 बार आया है, है ना बच्चा? देखो बाबू इधर समझो, अब इनके एक पेयर बन गए, एक पेयर ये बन गए, एक पेयर ये बन गए, एक पेयर ये बन गए। सभी पेयर से एक एक नंबर बाहर आ जाता है। समझते चलो मतलब की बात। ये लो बराबर, एक दो इस पेयर से आ जाएगा, एक दो दूसरे वाले से आएगा, और एक दो इसमें से आएगा, एक तीन इसमें से आएगा। फाइनल में सबका गुणा हो जाएगा 2 दूना 4 दूना 8 त्रिक 24, और इस तरह से आप कह सकते हो कि इसका आंसर 24 होगा। देखो ये होता है बेसिक तरीका एकदम, जिससे आप लोग घनमूल पढ़ते हैं। इसे क्या बोलते हैं? क्यूब रूट बोलते हैं। अगर आप बचपन में मैथमेटिक्स सीखे हो तो ऐसे ही सिखाया जाता बचपन में, ये बेसिक फंडा एकदम। कुछ समझ में आ रहा ना भैया? बुझा उझा रहा कि नहीं? अरे थोड़ा बहुत बुझा रहा है ना। चलो एक बात याद रखना, अगर क्लास को कुछ टाइम दोगे तब समझ में सब आएगा, जुड़ोगे भाग जाओगे तुरंत तो कुछ ना आएगा। तो चलो थोड़ा पानी वानी पी लेते हैं।
उसके बाद फिर से लग जाते हैं। हाँ? चलो चलो ठीक है, कॉल करेंगे तो फोन पर कैसे सीखेंगे मैथ? इनको कहाँ बनाए भगवान। हम्म, फोन में मैथ नहीं सिखाते हैं, फोन में तुमको बताएंगे कैसे पढ़ना है बस। फोन में नहीं सिखाते किसी को, भूल के मत सोचना कि फोन में मैथ सिखाएंगे, नहीं। कुछ गधे हैं फोन करते हैं, जैसे उठाओ ऐसे बोलते हैं हाँ सर जल्दी क्वेश्चन नोट करो, तो ऐसे लगता है कि सर बस बैठे हैं क्वेश्चन नोट करने के लिए। कमलेश यादव बच्चा बहुत ज़्यादा ठंडा ना करो, समझो बातों को। हाँ समझ रहे हो ना, नंबर दिया गया, नंबर पे संपर्क करो। कमलेश यादव, चलो समझ में कुछ ना आएगा, कुछ ना आएगा समझ में। जो सोच रहे हैं कि हम आए मुंह फैला के ले लें तुरंत खा लें गप पसे, तो ऐसे कुछ नहीं होने वाला है, ऐसे कुछ उखड़ने वाला नहीं है, समझ रहे हो ना। टाइम देना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा। क्लास में अगर जुड़ते हो तो एक आध दो दिन देखना पड़ेगा, ये नहीं कि बस आए फट से बस चले गए, आए और चले गए। तो अगर हमारा चेहरा देखना है तो भाई इतनी अगर अच्छी है आपकी पकड़ तो देख लो, चले जाओ। हाँ, और अगर समझना है तो फिर समझो। चलो अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना, इधर साइड ध्यान दो भाई। जितेंद्र जी आपको भी कुछ असर हो रहा है का जहर का? चलो तो ये तो आप लोग अभी पढ़ रहे हो एकदम बेसिक, जिनको कंपटीशन का पढ़ना है, चाहे एसएससी बैंक रेलवे कोई भी क्लास का अगर उन्हें कंपटीशन का पढ़ना है तो बच्चा PVR study 2.0 channel पे देखो। PVR study channel नंबर 2 पर आप कोई भी प्रकार की कंपटीशन की मैथमेटिक्स पढ़ सकते हो, ठीक है, समझ गए ना। अगला चलो, अगला अगला लिख लो 2744। अगला है क्वेश्चन नंबर आज का 5 लिख दो, अच्छा रहेगा। लिखो 2744। इसका आंसर कितना आएगा, मुझे लगता है कि देख करके इसका तुरंत बता देंगे सब। चलो बताओ फटाफट, जल्दी करो। देखो बच्चा जो बता रहे हैं उसको तो तुम नहीं समझ रहे हो। एक है अंकित कुमार, इनको केवल 15 21 का घनमूल बताओ बस, इनको केवल और केवल 15 21 का घनमूल बताओ। देखो बच्चा पहले जो पढ़ा रहे हैं बेसिक उसको पढ़ लो। हाँ एक कहानी ऐसे कि एक जने रहन का नाती अजने दादा, वो का बोले कि दादा दादा देखा हम फफीम खाब, फफीम जानते हो क्या होता है? तो दादा बोले बच्चा देख पहले नाम ले सीख ले, उसको अफीम बोलते हैं, फफीम नहीं बोलते। हाँ बाद में खाए, पहले नाम तो ले लेना, समझ गए ना? तो आप लोग पहले सीखो ये है क्या, स्टेप बाय स्टेप कैसे होता है। हाँ, अगर ऐसे डंडा करोगे, इसको बता दो, उसको बता दो, उसको बता दो, तो किसी को पल्ले नहीं पड़ेगा। स्टेप बाय स्टेप सीखोगे, अगर सीक्वेंस से टॉपिक टॉपिक पढ़ोगे तब समझ में आएगा। एक दूसरे से चैन में चैन जुड़ी होती है। अगर आपको फैक्टर नहीं आता, गुणनखंड नहीं आता, तो ये नहीं आएगा जो हो रहा है, फिर ये नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। कोई बता रहा है चौदह आएगा, कोई बता रहा है चौबीस आएगा। करके देखो कितना आएगा, सत्ताईस चौवालीस। सभी बच्चे करके देखो फटाफट, जल्दी करो कितना आएगा और बता दो मुझे कितना आएगा। जल्दी करो भाई फटाफट, चलो कितना आएगा? हंसिका लोधी, मनीष यादव, नहीं इसका नाम मत जानो बच्चा, जरूरी नहीं है, बहुत गंदी चीज है वो तो मैंने बताया वैसे नाम लेने के उद्देश्य से बस। चलो आगे बढ़े, इसका आंसर आएगा फोर्टीन, जो बता रहे हैं उनका सही है, चौदह आएगा। कितना आएगा? चौदह आएगा। देखो सबसे पहले क्या करोगे बच्चा लोग, सबसे पहले इनके फैक्टर करोगे। यहाँ तक दिख रहा है, ऊपर जहां तक हमारा हाथ जाएगा वहां तक दिख रहा है। चलो ये कितना है, सत्ताईस चौवालीस। इनको पहले दो से काटो, टू से इनके फैक्टर करो छोटे छोटे पार्ट में। देखो दो एक कम दो, ये दो तिहाई छः और दो सौ चौदह, दो दूना चार। फिर से इनको काटो, दो छंग बारह और ये हो गया कितना, दो अठे सोलह, दो छंग बारह। फिर से दो से काटो, दो तिहाई छः, दो चौक आठ, दो तिहाई छः। फिर किससे कटेगा, सात से, सात चौक अट्ठाईस और ये बचा दो और चार कितना हो गया छः, सात नवाई तिरसठ। फिर सात सता उनचास और ये सात एकम सात। इस तरह से देखो आपका क्लियर हो गया कि नहीं भाई, क्लियर हुआ कि नहीं, बोलो हाँ या नहीं। और आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो, देखो यार मजा नहीं आ रही बिल्कुल बाबू, बिल्कुल भी मजा नहीं आ रही, इतना समझ लो। मैं बार बार बोलूं, जितने भी नए साथी जुड़े हैं बिल्कुल फ्री में पढ़ने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, तुरंत सब्सक्राइब कर लें जिससे कि अगले दिन पढ़ पाएं। नहीं तो तुम नंबर तो नोट कर लेते हो लेकिन चैनल का नाम तुम्हें नहीं पता रहता है, ऐसे नहीं पढ़ पाओगे। चैनल का नाम PVR Study याद रखना, यूट्यूब पे बोलोगे सर्च करोगे मिल जाएगा, लेकिन तुम नंबर लेके फोन करोगे डंडा करोगे तो कुछ नहीं मिलेगा, ठीक ना। इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर लो और पढ़ते रहो शुरू से एकदम प्यार से। चलो।
अब समझो आगे, ये तीन बार दो है तो हम तीन बार दो लिख लेते हैं। सात कितनी बार है? सात देखो तीन बार है, कितनी बार है? तीन बार है। इनके पेयर बनाओ, एक दो वाले से पेयर से एक आ गया, सात आ गया इसमें से, तो फाइनल में आपका हो गया फोर्टीन आंसर, चौदह आ गया। यहाँ पे समझो तो बच्चा जैसे कोई भी नंबर मान लो लिखा है, जैसे थ्री अपान फाइव, मतलब ये क्या एक फ्रैक्शन है, एक भिन्न है। तो अगर हम इसको डेसिमल में चेंज करें तो आप जानते हो कैसे होता है कि नहीं? जानते हो ना कैसे? देखिए दशमलव आता कैसे हम सबको पता है। जो नीचे वाली ये नंबर है पाँच, इसको क्या करोगे? पाँच से भाग करोगे, किसको? तीन में भाग करोगे ऊपर वाली में। तो भैया ये भाग तो जाएगा नहीं, तो क्या करेंगे? पहले ऊपर क्या करेंगे? जीरो बार भाग ले जाएंगे, तो ये जीरो जाएगा, ये घटाएंगे तीन आ जाएगा, फिर ऊपर दशमलव बढ़ा के यहाँ पे शून्य उतारेंगे और पाँच अंक तीस, तो ये आ जाता है क्या? जीरो पॉइंट सिक्स। हम कहते हैं ये क्या है? जीरो दशमलव छः। दशमलव के बारे में हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे, क्योंकि हमें बेसिक सीखना शुरू से। मैंने आपको ये दिखाया कि दशमलव मिला कहाँ से, दशमलव का जन्म कहाँ से हुआ। जब किसी फ्रैक्शन को, किसी भिन्न को, जो कि मतलब आपके सामने दिख रही है ऐसे, उसे हम और भी सिंप्लीफाई करते हैं छोटे रूप में, तो दशमलव में बदल जाती है। बस ऐसे ही मान लो। आ, बाकी अगर इसे और डिटेल में जाएंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, फिर काफ़ी ज़्यादा टाइम है नहीं, इसलिए थोड़ा समझो लेकिन समझ में आ जाए। बलीराम जी आ रहा समझ में भाई? रविता कुमारी, चलो ठीक है समझो। तो ये तो हो गया पहला। अच्छा ठीक है, इधर एक चीज हम लोग समझ लेते हैं, जरूरी है क्या, देखो समझो, दशमलव के बारे में आप समझ लिए ना। अब हम पढ़ेंगे दशमलव का जोड़ना। जैसे आप लोग रेडी हो ना सभी, एकदम पूरा कमर कस लिए हो कि आज मुझे सीख जाना है मैथमेटिक्स, और बच्चा क्लास को पूरा देखना, अगर सीखना है तो पूरा देखना, जाना मत कहीं बीच में, और जिनको जाना है चुपचाप पहले निकल लो, बिल्कुल पहले निकल लो, देर मत करो। चलो देखो, पहला 1.53 और प्लस 0.47, इसका मान बताओ। चलो जल्दी करो, इसका मान कितना आएगा। देखो हम आपको बेसिक एकदम शुरू से समझाएंगे, एकदम टॉपिक बाय टॉपिक, ध्यान से देखो समझो। भाई आप लोग क्लास को लाइक कर दो बाबू, ऐसे मजा नहीं आ रही है, आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां, उसको समझिए। क्लास को तुरंत लाइक करिए, और जितने भी नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपकी जिम्मेदारी है, इतना करिए, अच्छा लगता है। चलो आगे देखो, इनको जोड़ने का दो तरीका है, एक तो कॉलम मेथड है, एक पंक्ति मेथड है। तो हम सबसे पहले आसान मेथड करेंगे, 1.53 ऐसे लिख लेंगे, ये दूसरा का वाला इसके नीचे लाके सेट कर लेंगे। दशमलव सबसे पहले लगाते हैं, दशमलव के दाईं साइड, राइट साइड 4 और 7 है, तो ये मैंने 4 और 7 लिख दिया। इसके लेफ्ट साइड यानी बाएं साइड क्या है, केवल शून्य है, तो मैंने ये शून्य लिख दिया। ठीक है, इसमें कोई हैरानी नहीं ना। चलो बस जोड़ लो भाई साहब, जोड़ लो। अरे गधों ऐसे जोड़ लो जिन शर्मा रहे हैं। ये 153 में तुम 47 तो जोड़ सकते हो कि नहीं, बताओ? इसको तो जोड़ सकते हो ना। 7 3 10 का जीरो हासिल कितना आया 1, और 5 4 9 1 10 का जीरो हासिल आया 1, ये हो गया 2, ये 200 हो गया ना, हो गया ना। तो भाई साहब यहाँ भी 200 ही आएगा, लेकिन दशमलव का यहाँ कमाल है। कितने अंक पर था, 1 2 1 2, तो 1 2 यहाँ पे लगा दो। यानी कहने का मतलब इसका फाइनल आंसर आ गया 2। कितना आ गया 2। आप लोग ये बताओ, चल तो रहा ना क्लास, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना किसी को? अच्छा, ये हमारा अभी तक मोबाइल से चल रहा था इसलिए ये घबरा रहा है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, अच्छा है। चलो 2 आएगा भाई, बिल्कुल बहुत अच्छे, वेरी गुड। क्या हुआ? चलिए इधर साइड देखिए, अर्जुन दीक्षित, ठीक है, समझिए। तो ये हो गया, इसका आंसर कितना आ गया, 2 आ गया। अगर हम इसको रुपए और पैसे में बात करें, ये रुपया पैसा का बात है, तो भैया 1 रुपया 53 पैसा है और ये केवल 47 पैसा है, ओनली 47 पैसा है। तो 1 रुपया 53 पैसा में अगर आप 47 पैसा जोड़ोगे तो 2 रुपया हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 2 रुपया हो जाएगा। आकाश यादव जी समझ में आ रहा है, बताइए, आ रहा ना समझ में? चलो फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, इसको एक और तरीके से जोड़ सकते हो, वो भी देख लो भाई। इसको ना हम लिखे नीचे ऊपर यहीं जोड़ लें, कैसे? इसका लास्ट अंक ले लो, इसका लास्ट अंक ले लो, 7 3 10 का 0 हासिल आया 1, हासिल यहाँ कहीं लिख लो चुपके से, इतना ठीक है। आगे देखो, अब दूसरा अंक ले लो इसका, इसका भी दूसरा अंक, तो 5 4 9 और एक हासिल 10, 10 का 0 हासिल आया फिर से 1, ये मैंने एक लिख लिया नया सा मोटा सा, ठीक। अब हासिल 1, अब तीसरा अंक ले लो सबका, तो भैया इसमें तीसरा अंक सुनना है, इसमें 1 है, जोड़ोगे तो 1 आएगा, ये 1 जो पहले बचा था 2 हो गया, बस हो गई कहानी। 2 अंक पर दशमलव लगा है यहाँ पर, यहाँ पर भी 2 अंक पर, यहाँ पे दशमलव लग गया, ये आंसर आ गया।
आप लोग मुझे ये बताओ, ये बी वाला तरीका था ना, ये कौन सा तरीका था बच्चा? ये बी वाला था। आप मुझे बताओ ए वाला तरीका बेहतर था या बी वाला? ए वाला अच्छा था कि बी वाला? भाई सुजीत जी बच्चा ज्यादा कूड़ा करकट ना भेजो बाबू, ठीक है। संजू सिंह ठीक है, आ रहा है ना भाई? ए बी सुजीत बेटा कुछ सुधर जाओ, सुधर जाओ, तुम बहुत बर्बाद हो गए हो। चलो समझ रहे हो ना, नहीं तो फिर दोबारा कमेंट नहीं आएगा तुम्हारा। चलो अब आप सभी आंसर दोगे, एकदम पूरा नजर गड़ा लो, एकदम गिद्ध की तरह टूट पड़ना जैसे आएगा तुरंत टूट पड़ना। समझो इधर साइड में जैसे 4.32 प्लस 1.597, इसको अगर ऐड करेंगे तो क्या आएगा? जल्दी बताओ सभी कितना आएगा, जरा एक बार कोशिश करके देख लो भैया। टाइटेनिक एक्स वाई जेड, भाई बहुत अच्छा नाम है, कहाँ से लाए हो इसको? हाँ बहुत सुंदर लग रहा है। मीरा दत्ता जी, अजय एपी, भारती लहरी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। मैंने कहा है कोशिश करो, अरे गधों एक बार कोशिश कर लो ना, क्या जाता है कोशिश करने में। श्रेयांश पटेल जी गुड इवनिंग, बहुत अच्छा करे जो तुम अभी आ रहे हो, थोड़ा और देर में आओ, खा पी लो, थोड़ा खा पी के थोड़ा आराम कर लो, फुर्सत में आना। चलो देखो इसको जोड़ने का दो तरीका है, समझो। पहला तरीका है कि इसे फुर्सत में यहाँ लिख लो ला करके ये, ठीक है। दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगाओ, बिल्कुल सेटिंग बराबर रहे। हाँ इसके राइट साइड में आ जाओ बच्चा, इसमें डेसिमल के राइट साइड दाहिने साइड में क्या है 597, तो इधर हम लिखेंगे 59 और यहाँ 7। अगर इसके लेफ्ट साइड में आए, दशमलव के बाईं साइड में 1 है, तो ये 1 हो गया। बस यहाँ पे बराबर नहीं करते हैं, नहीं, दशमलव सीधा सीधा होना चाहिए बस। समझ में आ रहा ना? सिर्फ और सिर्फ दशमलव सीधा सीधा पे होना चाहिए, समझ गए ना? चलो आगे देखो, समझो। अब इसके साथ के ऊपर कुछ नहीं है, अगर कुछ नहीं तो इस पे शून्य बढ़ा लेते हैं। ये लो, पलड़ा बराबर दिखे, मतलब गड़बड़ी ना होने पाए कहीं, देखने में बराबर दिखे। सात में जीरो जोड़ोगे सात आएगा, नौ में दो जोड़ोगे ग्यारह, ग्यारह का एक हासिल आया एक। अरे भैया जैसे जोड़ना घटाना बचपन में सीखे हो जब इतना बड़ा थे पिल्ला भर के ना, बस वैसे करना है। सात दो नौ, ये हो गया नौ दो ग्यारह का एक हासिल एक, और पाँच तीन आठ और हासिल एक नौ। अब कोई हासिल वासिल नहीं बचा इसमें, दशमलव के नीचे दशमलव लगा दो पूरा पूरा, और चार एक पाँच। इसका जो फाइनल में आंसर आ गया फिलहाल फाइव पॉइंट नाइन वन सेवन, ठीक है, समझ में आया ना सभी को? महेंद्र सैनी आया समझ में? राधा कृष्णा, बबीता कुमारी, सुनील यदुवंशी, सुजीत बच्चा तुम का चाहते हो? हाँ दिल चाहते हो कि जान चाहते हो, बताओ क्या चाहते हो आखिर? दोनों में से कुछ तो चाहते हो ना। तुम काफी देर से डंडा किए हो, तुमको पाँच मिनट के लिए हम आराम पे भेज दे रहे हैं, सोलो पाँच मिनट बाद आना फिर तुम थोड़ी देर बाद, हाँ तो अब की बात तुमको परमानेंट ब्लॉक कर देंगे। चलो हाँ, एक बात इसमें और भी करेंगे हम लोग, वो क्या है कि अगर इसे हम सार्थक अंक की दृष्टि से देखें, आपने पढ़ा होगा सार्थक अंक और कोटिमान, तो उसमें क्या होता है पता है? इसे अगर हम दो अंक तक लिखें बच्चा, तो इसे हम लिख सकते हैं 5.92। पता है कैसे लिख सकते हैं? जो सेवन है ये हट जाएगा और वन की जगह टू हो जाएगा। ये सार्थक अंक में पढ़ोगे आप, आपको एक वीडियो दे देंगे बना के हम, कि अगर तीसरा अंक दशमलव के बाद का तीसरा अंक जो है, जैसे सेवन है यहाँ पे, अगर वो पाँच है या पाँच से बड़ा है तो दूसरे अंक में एक जुड़ जाता है और तीसरा अंक क्या करता है, गायब हो जाता, हट जाता है। समझ में आया ना? पूजा मिश्रा जी, क्लास अगर आप रेगुलर देखेंगी तो आएगा ना, ऐसे थोड़ी आएगा यहाँ पे शादी के प्रोग्राम में फंक्शन में आए हो कि आ गए सबको देख लिया, हाँ सब आए हैं ठीक ठाक है। नहीं, यहाँ पढ़ाई होती है ना, तो अगर रेगुलर क्लास में आएंगे तभी समझ में आएगा, एक दिन आने से नहीं समझ में आएगा कि नानी के ननियौरे नहीं आए हो तुम लोग, समझ रहे हो ना? तो डेली आया करो हर दिन। चलो आगे बढ़े, ये हो गया ना इतना। तो फिलहाल इसका आंसर यहाँ के अकॉर्डिंग यही होगा, इसमें और कुछ नहीं करना है। ये था दशमलव का जोड़ना। अब हम इसे खत्म करेंगे, सिर्फ एक क्वेश्चन देंगे आप लोग के लिए, आप लोग थोड़ा अपना दिमाग पका लो, उसके बाद अब दशमलव का जोड़ना खत्म, दशमलव का जोड़ना खत्म। चलो देखो इधर साइड में भैया, आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो, ये समझ लो बहुत बड़ी गड़बड़ी कर रहे हो मेरे साथ में। कर लो, आपका टाइम अच्छा चल रहा है, कर लो, ठीक है, हमारा ही बुरा चल रहा है, हम चिल्लाए जा रहे हैं। अभी पचास परसेंट लोगों ने सिर्फ लाइक किया बस, बाकी लोग सिर्फ देखे जा रहे हैं बस, अब पता नहीं क्या देख रहे हैं। चलो अगला देखो, nine point two zero five plus zero point zero three five nine, इसको ऐड करोगे कितना आएगा जल्दी बताओ। सुरेंद्र यादव जी पंद्रह अप्रैल से चलेगा, चैनल नंबर तीन पर, नंबर दिया, संपर्क करो। हाँ चलो इसको कैसे करोगे भैया आप लोग बता दो मुझे, अब मैंने बताऊंगा, तुम लोग बहुत समझ लिए। चलो अब आएंगे घटाना, दशमलव का घटाना। देखो बच्चा यहाँ पे समझो, जैसे मान लो कि मैंने लिखा है twenty three point zero zero five, इसमें से अगर हमें कोई कहे कि बचवा तुम घटा दो जीरो पॉइंट जीरो थ्री, तो बताओ कितना आएगा? जरा सोच के बताओ आप लोग, घटाने वाले में कितना आएगा? हाँ लक्ष्मी रावत कर दिया है आज, रोज भूल जाते हैं। अच्छा आज कर दिया, ठीक है, अच्छी बात है। रोहित यादव, बच्चा तुम पढ़ाई करने आए हो ना, अगर पढ़ने आए हो तो ठीक है पढ़ लो, और अगर सिर्फ कमेंट पढ़वाने आए हो ना तो माफ़ कर दो एक बार और निकल लो यहाँ से। चलो देखो ऊपर वाला आप लोग कर लेना, घटाने पे बात करते हैं अब। देखो इसमें कैसे करेंगे आप लोग जरा ध्यान दो, इसमें बहुत ही आसान है भाई। वेरी गुड विकास कुमार जी, ठीक है आ गए हो, बहुत अच्छी बात है। लखनऊ से आए हो, ठीक है। छोटा भीम, छोटा भीम कहाँ आ गया भाई यहाँ? चलो देखो इनको सब्सट्रैक्ट करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है आसान सा सुंदर सा कि पहले ये पूरा नंबर ऐसे लिख लो 23.005, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगा दो। उसके बाद क्या करोगे, दशमलव के दाईं साइड चलो जीरो थ्री है तो ये जीरो हो गया, ये थ्री। अब दशमलव के बाईं साइड आ जाओ, लेफ्ट साइड कुछ नहीं है, बस यही पूरा कहानी बन रही है। अब जहां जहां कोई अंक नहीं है वहां पे क्या करोगे, जहां जहां कोई नहीं है ना बच्चा वहां पे लगा दोगे तुम जीरो। यहाँ पे जीरो लगा दिए, यहाँ पे जीरो लगा दिए, बस हो गया। अब क्या करोगे जरा सोचो, देखो समझ के चलो। अब इन्हें हमें घटाना है तो पाँच से शून्य गया तो पाँच रहेगा। अब देखो जीरो से तो थ्री जाएगा नहीं, हम सभी ने बचपन में पढ़ा है, उधार लेते हैं पड़ोसी से, इसमें से उधार लिए, लेकिन ये बेचारा पहले से कंगाल है, इसके पास कुछ है ही नहीं, तो ये क्या करेगा, ये बड़ा ईमानदार है, लेकिन हमारे पास खाने को नहीं, लेकिन हम भूखा नहीं जाने देंगे तुम्हें, खिलाएंगे जरूर, बड़ा धार्मिक प्रवृत्ति का है। तो ये फलाने से उधार मांग लेगा बगल वाले से, और ये इसको उधार दे देगा, तो ये बन जाएगा कितना दस, और फिर ये इसको उधार देगा, ये बनेगा दस। दस में से तीन गया सात, और ये बेचारा दस बना था मांगे मंगाए से, एक उधार दे दिया, नौ बचा है, नौ में से जीरो गया नौ। दशमलव के जस्ट नीचे आ गए तो दशमलव लग जाएगा। ये एक उधार दिया था उधर साइड में तो ये दो बचा है, ठीक है, और ये दो ऐसे लिख देंगे, यानी फाइनल में इसका आंसर आ जाएगा twenty two point nine seven five. एक बात बहुत ही ध्यान से समझना, इसको कभी भी बाईस दशमलव नौ सौ पचहत्तर नहीं पढ़ोगे, ठीक है, इसको कभी भी भूल से भी बाईस दशमलव नौ सौ पचहत्तर नहीं बोलना, नहीं तो गड़बड़ा जाएगा, सब चौपट हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। तो ये बात अपने मन में बसा के रखो बच्चा लोग। चलो फटाफट आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल टेंशन मत लो। आप मुझे ये बात बताओ, अच्छा दिख रहा है ना, सब समझ में आने लायक दिख रहा है ना? हाँ, कोई गड़बड़ तो नहीं है ना? कोई गड़बड़ होगा तो बता देना, टेंशन मत लेना।
बिल्कुल टेंशन मत लेना, अगर गड़बड़ होगा तो बता देना, ठीक ना भाई साहब। चलो आगे बढ़ते हैं। Very good very good very good, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे। वैसे घटाना ऐसे कर लोगे सेम टू सेम जैसे मैंने बताया, आप कुछ नहीं बताना इसमें, है ना। चलो देखो ऊपर एक और दे रहे हैं, ध्यान से समझना। देखो भैया डायरेक्ट क्वेश्चन लिख देते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से घटाना है zero point zero five one two zero three. चलो कितना आएगा सभी कोशिश करके एक बार बता दो, फटाफट ट्राई कर लो, देर मत करो। ये क्वेश्चन सामने है आपके, कितना आएगा सब ट्रैक करके देखो एक बार। चलो देखो ये क्लास विशेष रूप से उनके लिए होती है जो मैथमेटिक्स में बहुत कमजोर है, जिनको गणित नहीं आती है और वो सीखना चाहते हैं, उनके लिए स्पेशली मैं पढ़ाता हूँ। ये लाइव सेशन प्रत्येक रात्रि के 9 से 10 बजे के बीच में लाइव होता है और अगर इसी टाइम पे देखोगे तभी पढ़ पाओगे, नहीं तो अधिकांश क्लासें बाद में नहीं मिलती हैं, बीच की क्लासें गायब हो जाएंगी, रात में लाइव नहीं आओगे नहीं मिलेगा दिन में, ठीक ना। चलो आ जाए, ठीक है। सैड स्टेटस, भाई तुम काहे सैड रहते हो भाई, हमेशा हैप्पी वाली स्टेटस लगाया करो, रोमांटिक वाली, बाबू सोना वाली, ये सब कहाँ लगाते हो। चलो देखो इधर, इसको क्या करना है, घटाना है। घटा लोगे ना, अब समझो, अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे गुणा, दशमलव का गुणा। देखो जोड़ना घटाना तो आप सभी कर लिए, मेन इसमें जो सबसे अच्छा सीखने वाला वो है गुणा है। क्या है, गुणा है, मल्टीपल है। आप समझो इधर साइड में गुणा में क्या करते हैं बच्चा, इसमें एक चीज समझने वाली है, छोटी सी है, इतनी बड़ी सी, कि गुणा करने पे दशमलव के अंक जुड़ जाते हैं। दशमलव के अंक क्या होते हैं, जुड़ जाते हैं, याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो देखो सभी समझो फटाफट, सभी को समझ में आ रहा ना भाई? हाँ आवाज आ रही ना, कोई दिक्कत नहीं ना भाई? तनु आप क्या एक एक के पीछे लगे हो? हाँ ब्लॉक कर दें। फन विथ तनु, किसी का नाम लेके कमेंट ना करो, किसी का नाम लेके कमेंट ना करो।
देखो समझो, चलो। दशमलव का गुणा, जैसे ले लो zero point zero three into zero point zero zero one, इसका मल्टीपल करोगे तो क्या आएगा? जरा कोशिश करके देखो, इसमें सिंपल सा है, आपके सामने पूरा स्क्रीन दिख रही, मैं सामने से हट गया हूं। यहाँ पे समझो बच्चा, ये सीधा सा इतना है कि हमें तीन का गुणा एक में करना है और हम सभी जानते हैं कि तीन आएगा। हाँ, हम सबको पता है क्या आएगा, तीन आएगा, तीन आएगा ना। बस इसका आंसर फाइनल में क्या आएगा, तीन आएगा। लेकिन इसमें समस्या ये है कि यहाँ पे दशमलव तीन अंक पे लगा है, एक दो तीन, यहाँ पे एक दो, तो बच्चा ये तीन अंक और ये दो अंक जुड़ जाएगा, फाइनल में दशमलव पांच अंक पर लगेगा। कितने अंक पर लगेगा, पांच अंक पर लगेगा। तो ये एक अंक बेचारा अकेले है, इसको थोड़ा साइड में लिख लो। तो पांच अंक के लिए हम चार ठी में शून्य बढ़ाएंगे, ये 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 इसका आंसर होगा। सभी को समझ में आया ना? विशाल पाल जी आया समझ में? छोटू जी, बबीता, रोहित, सुजीत, आ रहा ना समझ में बच्चा? कुछ थोड़ा बहुत बुझा रहे ना, मतलब दिक्कत तो नहीं हो रही ना? कब भाई बुझा रहा है कि नहीं? हाँ, बिहार से नहीं, हम यूपी से हैं, लेकिन ये लोग लैंग्वेज थोड़ा कम समझते हैं इस वजह से। चलो आगे बढ़े, चलो ठीक है, आगे देखो। अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, ध्यान देना। चलो इधर साइड में देखो, अच्छे से समझो। देखिए अगला देखो, अगला अगला देखो यार, बहुत देखो, zero point two one into zero point three, इसका आंसर कितना आएगा? जरा सोच के बताओ कितना आएगा। हाँ राधा कृष्णा जी बताइए, रोहित यादव आप भी हो, चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। अरे तुम लोग कोशिश क्या नहीं कर रहे हो भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही बिल्कुल, जान लो बहुत तेज से मुझे गुस्सा लगती है। ये जितने भी बैठे हैं ना, ये कमेंट नहीं करते हैं, लाइक शेयर की तो बात ही भूल जाओ, ये कुछ नहीं करते हैं, कमेंट तक नहीं कर पाते हैं, पता नहीं जिंदगी में क्या करेंगे। हाँ मतलब पैदा हो गए काहे, कुछ समझ में नहीं आता काहे लिए, मतलब क्या जरूरत। हर कोई नहीं कमेंट कर रहा, मुझे पता है सब नहीं कमेंट करते हैं, मैं सबकी बात भी नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत से बच्चे हैं जिनकी वजह से ही क्लासें चल रही हैं, वो खूब कमेंट कर रहे हैं प्यार से, मतलब सब कुछ चल रहा है। लेकिन अधिकांश इसमें ऐसे भी बैठे हैं जो कमेंट नहीं करते हैं, पता नहीं क्या शर्माते रहते हैं, शर्माते रहते हैं, शर्माते रहते हैं। चलो देखो इधर साइड में समझो, इसका आंसर हर कोई बताएगा। मनीष जी ठीक है, टाइटेनिक, सुनील, रोहित, सचिन, कृष्णा, सोनिया।
मतलब धीरे धीरे संख्या बढ़ रही है। हम्म बढ़ रही ना, ठीक है, कमेंट बढ़ रहे हैं, मुझे पता है कुछ जो चुपचाप बैठे थे उनके भी थोड़ा थोड़ा लगा कि देखो क्या बोल रहा है। चलो मैं भी कर देता हूँ कुछ कमेंट, जल्दी करो सभी, हर कोई करो फटाफट। देखो इधर साइड में आप समझते हैं, ठीक है। मीरा दत्त, ठीक है, अच्छी बात है। अर्जुन दीक्षित, ठीक है बच्चे, ठीक है, वेरी गुड। उपेंद्र यादव, देखो ये सीधा सा इतना मतलब है इसका कि जैसे तुम 21 का गुणा 3 में करते हो, 21 का 3 में कर लेते हो ना, ये तिरसठ आता है ना, बस 3 का 21 में गुणा करना है और फाइनल में तिरसठ ही आएगा बच्चा। कितना आएगा? 63 ही आएगा। लेकिन दशमलव का कहानी यहाँ पे अलग है, यहाँ पे एक अंक पे दशमलव है, यहाँ पर दो अंक पर है, तो फाइनल में तीन अंक पर दशमलव लगेगा और यहाँ पर एक जीरो बढ़ के तब यहाँ पर दशमलव लगेगा और ये करेक्ट आंसर होगा। याद रखना, जब भी गुणा करेंगे तो दशमलव के जो अंक हैं वो आपस में जुड़ जाते हैं। क्या होते हैं? दशमलव के अंक आपस में जुड़ जाते हैं, एक दूसरे में सट जाते हैं, समझ गए ना। जैसे एक अंक यहाँ, दो अंक यहाँ, तो तीन अंक पर दशमलव लगा। सभी को समझ में आया ना? आया ना समझ में? कोई समस्या किसी को भाई? नाटी बॉय आया समझ में? मनीष राज, चलो देखो इसको मिटा देता हूं, आगे बढ़ते हैं। अगली, अगला देखो, ध्यान दो, अगला समझने की कोशिश करो, बिल्कुल टेंशन मत लेना, फटाफट हर कोई जवाब देगा भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही है, जान लो बिल्कुल भी मजा नहीं आती अगर तुम कमेंट नहीं करते हो तो। हर कोई कमेंट करो फटाफट। देखो यहाँ पे अगला, अगला बिल्कुल रेडी रहो, चलो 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 फटाफट। ये वन वन और ये zero point zero zero one. अब देखो इसका क्या आएगा, ये क्वेश्चन ऐसे कंपटीशन में आ जाते हैं, तुम लोग गड़बड़ा जाते हो उसी में, दशमलव देख के उसी में उलझ जाते हो, तो उलझो नहीं, सुलझ के काम करो। चलो बताओ कितना आएगा। अरे ये लिखा हूं छोटका सा है एकदम, मतलब छोटे बच्चों वाला ये एक ए भाई, ठीक है। देखो आप लोग गड़बड़ी ना करो, लड़ाई झगड़े ना करो, हाँ लड़ाई झगड़े ना करो, और नहीं तो फिर ब्लॉक हो जाओगे। चलो देखो इसमें इलेवन है, इसमें वन है, तो ग्यारह का एक में गुणा करोगे ग्यारह आएगा, ये फाइनल आंसर है। लेकिन बात यहाँ पे दशमलव वाली है, जो समझने वाली है, क्या है? दशमलव वाला है, जो समझने वाला है। तो बच्चा यहाँ पे तीन अंक पर दशमलव है, यहाँ पर दो अंक पर है, तो फाइनल में दशमलव पांच अंक पर लगेगा। तीन अंक ये, दो अंक ये, पांच अंक पर दशमलव लगेगा, फाइव डिजिट पर लगेगा। तो दो अंक ये है, तीन अंक इसमें और बनाएंगे, ये ये पांच अंक हो गया, दशमलव यहाँ पे लगा दिया। इसके पहले सुनना जरूर बढ़ाते हैं, ठीक है, समझ गए ना।
एक चीज और समझ लो, कभी भी ऐसे नहीं लिखते हैं कि जैसे दशमलव पाँच लिख दिया, नहीं। क्यों नहीं लिखते हैं? यहाँ पे हमेशा जीरो पॉइंट पाँच लिखेंगे, मतलब उसके आगे जीरो लगना जरूरी है, समझ रहे हो ना? जीरो लगना जरूरी है। अब क्यों जरूरी है? अगर आप शुरू से क्लास देख रहे हो तो आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है? बात समझ में आया ना? गैंग ऑफ बॉयज जी, बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसा कौन सी खूबी दिख गई आपको मुझ में? हाँ अच्छा, सुपर टेट के टीचर हो आप, लग तो रहा है आपके कमेंट से बहुत अच्छे टीचर हो, बड़ बड़े के टीचर हो। हाँ, काफी बच्चों के पीछे लगे हो, परेशान करके रख दियो, फिर कह रहे हो मैं टीचर हूँ। हाँ, कहाँ पैदा हुए हो ऐसे टीचर भाई? हो गया, समझ में आया सभी को? ये क्लास का टाइम है, रात्रि के नौ बजे से शुरू होती है क्लास, रात के नौ बजे से लेकर नौ बजकर पैंतालीस मिनट तक। अभी दस बजे से अगली क्लास चलेगी, ठीक है? ये गुणा हो गया ना। अब हम लोग करते हैं दशमलव का भाग। क्यों दशमलव का भाग कर लेते हैं ना, कुछ और कर लो, एक आध उठी कर लो। चलो पाँच दशमलव दो पाँच गुणा जीरो पॉइंट जीरो पाँच, इसका आंसर बता दो आप लोग। चलो इसका बता दो क्या आएगा, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो जल्दी करो, ट्राई करके देख लो एक बार। हाँ चलो देखो इधर साइड में ये हो गया। अब हम करेंगे दशमलव का भाग। क्या करेंगे? दशमलव का भाग। देखो इधर साइड में समझो, दशमलव का भाग। अब भाग कैसे करते हैं यहाँ पे देखो समझो। जैसे मान लो ये तो आप लोग बता लिए होंगे, फिलहाल इसको मैं मिटा देता हूँ, इसका काम खत्म हो गया। दशमलव के भाग में आ जाओ। देखो बच्चा, जैसे जीरो पॉइंट फाइव है और इसको अगर हमें भाग देना है जीरो पॉइंट वन से, तो आपको पता है ये क्या आएगा? हाँ जरा एक बार सोच के देखो क्या आएगा। हाँ एक बार ट्राई करके देखो क्या आएगा। देखो यहाँ पे समझो, ये भाग का मतलब क्या है। देखो यहाँ पे एक चीज और है, इधर साइड में समझो कि जैसे चार दशमलव तीन अगर कहीं लिखा है, चार अनुपाते तीन, ठीक है, फोर रेशियो थ्री अगर लिखा है, या फिर इसे हम ऐसे कर सकते हैं फोर अपान थ्री। क्यों बोलो, सही है कि नहीं? चाहे तो फोर रेशियो थ्री लिखा है या फोर अपान थ्री लिखा है, या फिर ये ऐसे लिखा है फोर डिवाइड बाई थ्री, इन तीनों का मतलब एक हुआ। बोलो सभी समझ रहे हो कि नहीं?
सभी समझ रहे हो कि नहीं? फोर रेशियो थ्री यानी चार अनुपात तीन या चार बटा तीन या चार भागे तीन करोगे, ये सब का मतलब एक ही हुआ, ठीक है। तो वैसे बच्चा हम इसको ऐसे कर सकते हैं, zero point five upon zero point one. देखो दशमलव दोनों में बराबर बराबर अंक पर हैं, बराबर बराबर अंक पर हैं तो समझौता हो जाएगा। फाइनल में ये पांच बटा एक हो जाएगा, दशमलव कुल से हट जाएगा और लास्ट में केवल पांच आएगा। कितना आएगा? ओनली फाइव आएगा बच्चा। कितना आएगा? फाइव आएगा। अब आप सभी जल्दी से एक कमेंट ये करोगे, क्या आप सभी को समझ में आया? जल्दी बोलो यस या नो। क्या ये आप सभी को समझ में आया? यस या नो? हर कोई कमेंट करेगा जल्दी जल्दी से फटाफट। चलो आया समझ में सबको? मजा आई थोड़ी बहुत कि नहीं? हाँ आई ना कि नहीं आया ना सभी को समझ में? समझ रहे हो ना? कोई दिक्कत है तो बता देना भाई। हाँ मैंने तो कॉल किया था, फिर मुझे कॉल किया था, सॉरी सर उस समय मैं बिजी था। अच्छी बात है, आपने कॉल किया था तो हम बिजी थे, हमने किया तो आप बिजी थे। ठीक है, बिजी रहिए, बिजी रहना ही जिंदगी है। जिनको नहीं समझ में आया रेगुलर क्लास देखें, हो सकता है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस लाइव सेशन के आपको लिंक मिल जाए। पिछली जितनी भी अब तक तेरह क्लास चल गई उन्हें देख लेना, तभी समझ में आएगा। अगर ये पूरा तेरह क्लास पीछे वाली देखना चाहते हो तो आप PVR Study का Telegram channel ज्वाइन कर लो, ठीक है। टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लो, PVR Study के Telegram channel पे पिछली सारी क्लास मिल जाएगी। अब तक जितना पढ़ाया गया है पीछे सब मिल जाएगा। आप सभी हमारा Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लो। समझ रहे हो कि नहीं बच्चा लोग? हाँ तो सभी ज्वाइन कर लो PVR Study का Telegram channel. अगर आप चाहते हो कि पीछे जो पढ़ाया गया वो सब मिल जाए तो आज ही ज्वाइन करना। अगर कोई समस्या है नहीं ज्वाइन कर पा रहे हो तो इस नंबर पे फोन कॉल कर लेना, इसमें शर्माना नहीं फोन कॉल करने में। और टाइम याद रखना बारह बजे से दो बजे के बीच में फोन करना भैया, रात के बारह बजे ना करना बचवा, हाँ दिन में बारह से दो बजे के बीच। अगर नहीं कर सकते हो, इस टाइम बिजी हो, तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो चौबीस घंटे में, चाहे जब मैसेज कर सकते हो चाहे जब। अगली क्लास रात दस बजे से शुरू होगी। ये क्लास यहीं पे एंड करते हैं। अभी सभी आना फिर से पंद्रह मिनट बाद डीएलएड की क्लास होगी स्पेशली, लेकिन जो हम लोग पढ़ेंगे वो basic_math होगा सबके लिए, ठीक है, basic_math होगा सबके लिए। तो याद रखना, जीत की खातिर जुनून चाहिए और जिसमें उबाल हो उसमें ऐसा खून चाहिए। ये आसमां भी आएगा जमी पर, बस आपके इरादों में जीत की गूंज चाहिए, और जीत की गूंज वो आपके अंदर से ही निकलेगी अगर आप चाहोगे तब। तो विश्वास बना के रखो, मेहनत करते रहो, सब कुछ मिलेगा, सब कुछ होगा। आते हैं फिर थोड़ी देर में अगली क्लास रात दस बजे से।